Album toolkit से आप ऑटोमेटिक एल्बम भी बना सकते हैं। आप चाहें तो एक पेज या फिर दस पेज, बीस पेज, पचास पेज एक साथ डिजाइन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक एल्बम का एक ऑप्शन दिया हुआ है और यहाँ पर ढेर सारे पीएसडी टेम्पलेट्स दिए हुए हैं। ये सारे के सारे ऑटो पीएसडी टेम्पलेट्स हैं। ये ऑटो पीएसडी टेम्पलेट्स कैसे क्रिएट करना है मैं आपको बस थोड़ी देर में बताऊंगा। ओके, यहाँ पर आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे input output and save option दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर से आप इमेज इनपुट फोल्डर और एल्बम आउटपुट फोल्डर डिसाइड कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी डिसाइड किया है, आप यहाँ पर क्लिक करके कर सकते हैं। ये देखिए ओपन इमेज फोल्डर, ये देखिए ये इमेज फोल्डर है और यहाँ पर आउटपुट फोल्डर, आउटपुट फोल्डर फिलहाल खाली है। ओके, इसे मैं कर देता हूँ डन। आपको क्या करना है, इमेज फोल्डर आपने अगर सेलेक्ट कर लिया है तो उसके बाद फिर किसी भी पीएसडी टेम्पलेट पे डबल क्लिक कीजिएगा, ओके, और वो टेम्पलेट ऑटोमेटिक रेडी हो जाएगा। उसके सभी फ्रेम्स में फ़ोटो फिल हो जाएंगे सीरियल नंबर वाइज और आपका पेज रेडी हो जाएगा। ये देखिए बोलते के साथ रेडी हो गया। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर इस पेज पे डबल क्लिक किया और वो ऑटोमेटिक रेडी हो जाएगा। सीरियल नंबर वाइज ही सभी फ्रेम्स में फ़ोटो लगेगी। ये देखिए दो पेज यहाँ पर रेडी हो गया। मैं अब मल्टीपल पेज सेलेक्ट करता हूँ। मैंने एक ये सेलेक्ट कर लिया, मैंने एक ये सेलेक्ट कर लिया, मैंने एक ये सेलेक्ट कर लिया, मैंने एक ये सेलेक्ट कर लिया। तो मैंने यहाँ पर तीन चार पेज सेलेक्ट कर लिया है। आप चाहें तो आठ दस पेज भी सेलेक्ट कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। चलिए मैं एक पेज और ले लेता हूँ, एक पेज और ले लेता हूँ। Right click, automatic album page designing, बस इतना करना है और सभी पेज ऑटोमेटिक ओपन होते जाएंगे सीरियल नंबर वाइज, सभी फ्रेम्स में फ़ोटो फिल होती जाएगी और आपका पेज रेडी होते जाएगा। पीएसडी में रेडी होगा और जितने भी फ्रेम्स के अंदर जो फ़ोटो जा रही है वो सभी एज ए स्मार्ट ऑब्जेक्ट है। आप उसे बाद में चाहें तो स्वैप भी कर सकते हैं, आप उसे सारे एडजस्टमेंट आप कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रोसेस चल रहा है और सीक्वेंस वाइज फ़ोटो फिल होती जा रही है। ये देखिए की प्लेयर्स, ओके, यहाँ पर देखिए सभी पेज रेडी हो चुके हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ पेज हमने रेडी कर दिया है। बाद में इसे स्वैप या फिर जो भी आप करना चाहें कर सकते हैं। आप यहाँ पर टेम्प इमेज ऑप्शन में जाइएगा। फॉर एग्जांपल मैंने इसे सेलेक्ट किया, मैंने इसे सेलेक्ट किया, राइट क्लिक स्वैप इमेज, दोनों इमेज स्वैप हो गई। छोटी बड़ी जो भी करना है आप कर सकते हैं। यहाँ पर colour correction, retouching, manual correction, फ़िल्टर अप्लाई करने के ढेर सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो आपको जो भी करना है आप कर सकते हैं। उसके बाद आप ऑटोमेटिक एल्बम ऑप्शन में वापस जाइए, राइट क्लिक कीजिए, input output and save option में जाइए और आप सभी पेज को सेव कर सकते हैं। आप चाहें तो जेपीजी और पीएसडी दोनों फॉर्मेट में सेव कर सकते हैं और आप चाहें तो सिर्फ पीएसडी फॉर्मेट में भी सेव कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए ये ऑन रहेगा तो सिर्फ पीएसडी फॉर्मेट में सेव होगा, अगर इसे आप ऑफ कर देंगे तो जेपीजी और पीएसडी दोनों फॉर्मेट में सेव होगा। ओके, मैं यहाँ पर save all open page button पे क्लिक करता हूँ। उससे पहले आप यहाँ पर देखिए आउटपुट फोल्डर हमारा फ़िलहाल खाली है। मैं save all open page button पे क्लिक किया और सभी के सभी पेज एक साथ पीएसडी फॉर्मेट में आउटपुट फोल्डर में सेव होते जाएंगे, जिसे आप बाद में चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर आउटपुट फोल्डर पे क्लिक किया, यह है हमारा इनपुट फोल्डर। जो भी फ़ोटो इस्तेमाल होती है वो यूज्ड फोल्डर के अंदर चली जाती है। यहाँ पर आप देखिए एक यूज्ड फोल्डर नाम से एक फोल्डर बन गया है और ये है एल्बम आउटपुट फोल्डर। और आप यहाँ पर देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ पेज यहाँ पर रेडी हो चुका है। ओके, आइए इसमें से कुछ अगर हम लोग को मॉडिफाई करना है तो दोबारा भी कैसे हम लोग मॉडिफाई कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। जैसे मैंने इस फ़ोटो को, इस पीएसडी टेम्पलेट को ओपन कर लिया और यहाँ पर आप देखिए जो भी इमेजेस हैं उसमें जो भी एडजस्टमेंट करना चाहें आप कर सकते हैं। वो सारे के सारे एज ए स्मार्ट ऑब्जेक्ट होते हैं। तो अगर आप छोटे फ्रेम की फ़ोटो को बड़े फ्रेम में स्वैप करेंगे तो भी कोई इशू नहीं है। जैसे मैंने इन दोनों को सेलेक्ट किया, right click, sorry image option में आपको जाना है, स्वैप इमेज, ये देखिए इमेज स्वैप हो गई है। और उसके बाद आप उसे दोबारा सेव कर सकते हैं। कुछ क्लिप आर्ट व्लिप आर्ट ऐड करना हो आप वो भी कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर इसके क्लिप आर्ट को डिलीट कर दिया, इसे भी मैंने डिलीट कर दिया, सॉरी ये क्लिप आर्ट है, इसे भी मैंने डिलीट कर दिया। अब मैं क्लिप आर्ट ऑप्शन में जाता हूँ, कोई सा भी मैं क्लिप आर्ट ले लूँगा, जैसे मंगल अवसर, राइट क्लिक या फिर सिर्फ डबल क्लिक, और वो वहाँ पर आ जाएगा, जिसे आप छोटा बड़ा जैसे भी सेट करना चाहें कर सकते हैं। ये देखिए, तो इस तरीके से आप आसानी से ऑटोमेटिक एल्बम डिज़ाइन कर सकते हैं। आप चाहें तो एक एक पेज करके डिज़ाइन कीजिए या फिर आठ दस पेज एक साथ सेलेक्ट कीजिए और राइट क्लिक करके automatic album page designing option select कीजिए। और आप देख सकते हैं कि ये मैं सी एस थ्री में कर रहा हूँ और ये सी एस थ्री के साथ साथ सी सी टू थाउजेंड ट्वेंटी टू जो कि सबसे लेटेस्ट वर्जन है उसमें भी काम करता है।